Hello friends, welcome to my channel. Friends, Mrs Kohli की तरफ से प्यार भरा नमस्कार, सत श्री अकाल, आदाब। दोस्तों, एक बार मैं फिर हाजिर हूँ एक नई रेसिपी के साथ। आज हम बनाने वाले हैं Mutton Keema Masala. जी हाँ, ये बहुत टेस्टी बनता है, बनाना बहुत आसान है। तो चलिए फिर देर ना करते हुए स्टार्ट करते हैं और देखते हैं किस तरह से बनाएंगे अपने घर पर। तो फ्लेम ऑन करके मैंने कुकर रख दिया, क्योंकि हम कुकर में बनाएंगे, और डाल दिए तीन चार बड़े चम्मच ऑयल। अब डालेंगे इसमें कुछ खड़े मसाले, जिसमें मैंने लिया है दालचीनी का टुकड़ा, साबुत जीरा, लौंग और काली मिर्च के दाने। खड़े मसाले आप कोई भी ऐड कर सकते हैं इसमें। और इसे हल्का सा फ्राई करने के बाद हम डालेंगे इसमें कटा हुआ प्याज। तो तीन मीडियम साइज़ के प्याज हैं जिसे मैंने फाइन चॉप किया है। मिक्स करेंगे इसे अच्छी तरह से और हल्का सा कलर चेंज होने तक इसे हमें भुनना है, जब तक इसका कच्चा फ्लेवर बिल्कुल ख़त्म ना हो जाए। फ्रेंड्स, keema masala बनाने के लिए मसाला अच्छी तरह से पका हुआ होना बहुत ज़रूरी है। बढ़िया तरीके से मसाला अगर पका होगा तो आ, keema बहुत टेस्टी बनेगा। तो डालते हैं इसमें डेढ़ चम्मच जिंजर गार्लिक पेस्ट, साथ में कटी हुई हरी मिर्च, तीन चार हरी मिर्च मैंने ली हैं। और अब इन सभी चीज़ों को फिर एक बार भुनना है, जब तक इसमें से कच्चा फ्लेवर ना जिंजर गार्लिक का ख़त्म हो जाए और मसाला और अच्छी तरह से ना भुन जाए। तो लीजिए, मसाला काफ़ी हद तक भुन चुका है। अब डालते हैं इसमें कुछ सूखे मसाले, जिसमें मैंने लिया आधा चम्मच लाल मिर्च का पाउडर यानी कि रेड चिली पाउडर, और आधा चम्मच से थोड़ा सा कम लिया मैंने हल्दी पाउडर यानी कि टर्मरिक पाउडर। टेस्ट के अकॉर्डिंग डालते हैं इसमें नमक। आधा चम्मच से थोड़ा सा कम मैं डाल रही हूँ इसमें गरम मसाला। मिक्स करेंगे एक बार अच्छी तरह से इसे। साथ में ही डालेंगे एक चम्मच के करीब धनिया पाउडर यानी कि कोरिएंडर पाउडर। फिर मिक्स करेंगे एक बार और थोड़ा सा भुनने देते हैं। और अब डालेंगे इसमें कटा हुआ टमाटर। तो दो टमाटर हैं जिसे मैंने कट कर लिया है। मिक्स करेंगे एक बार फिर। देखिए, अपना अपना स्टाइल होता है सब्जी बनाने का, तो मेरा स्टाइल यही है। बहुत टेस्टी बनता है keema. आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए, आपको ये बहुत पसंद आने वाला है। और इस मसाले को हमें अच्छी तरह से भूनना था, तो मैंने पाँच से छः मिनट लगाकर भून लिया है। आप देख ही रहे हैं ऑयल सेपरेट हो गया ना। अब हम डाल देंगे इसमें Mutton Keema. ये लीजिए गया। मिक्स करेंगे इसे अच्छी तरह से। और फ्रेंड्स, अब बारी आती है कीमे की भुनाई की। तो कम से कम छः से सात मिनट हमें इस कीमे को बहुत अच्छी तरह से भुनना है, जब तक इसमें से ऑयल ना सेपरेट हो जाए और आपको खुद पता लग जाएगा कि keema बहुत अच्छी तरह से भून चुका है। तो मीडियम टू हाई फ्लेम पर मैं इसे भूनूंगी जब तक इसमें से ऑयल ना सेपरेट हो। भूनते जाइएगा, भुनाई ही इसकी ज़बरदस्त होनी चाहिए, तभी ये टेस्टी बनता है। और विसल लगाएंगे तो वो तो झटपट से पक ही जाएगा, ऐसी कोई बात नहीं है, लेकिन भुनना बहुत ज़रूरी है इसे। तो देखिए कितना अच्छा कलर आ गया है इसका।
तो ये देखिए फ्रेंड्स, keema काफ़ी हद तक हमने भून लिया है और बहुत ही बढ़िया लग रहा है देखने में भी। ये देखिए, क्योंकि ये बाइंडिंग जो आई है ना इसमें, ये प्याज के और टमाटर के मसाले से आई है, तो आप इस तरह से ज़रूर ट्राई कीजिए। तो ये देखिए, तो keema काफ़ी हद तक भून चुका है। अब हम क्या करेंगे, अब हम डालेंगे इसमें पानी। तो कम से कम आधा कप के करीब मैं इसमें पानी ऐड करूँगी और इसे थोड़ा सा और भूनूंगी। ये लीजिए, चलाते रहेंगे और इसे थोड़ा और भून लेते हैं। तो फ्रेंड्स, अब हम इसे कवर कर देंगे कुकर को। थोड़ा सा पानी मैं इसमें और ऐड करूँगी और कम से कम दो विसल इसकी हाई फ्लेम पर लगाकर इसे हम बंद कर देंगे फ्लेम को और स्टीम ख़त्म होने तक हम इसे ऐसे ही रहने देंगे। तो मिलती हूँ दो विसल के बाद। तो लीजिए फ्रेंड्स, Mutton Keema Masala हमारा बिल्कुल तैयार है। ये देखिए, कलर देखिए कितना ज़बरदस्त आया और बहुत ज़बरदस्त खुशबू आ रही है। बहुत ही अच्छा लिक्विड ही हमारा जो Mutton Keema Masala बनकर तैयार हुआ है। तो मैं करने वाली हूँ इसे सर्व। तो आपको मेरी वीडियो कैसी लगी? अगर अच्छी लगी है तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। साथ में मैंने डाल दिया इसमें मटन मसाला, थोड़ा और बढ़िया फ्लेवर के लिए। तो करते हैं इसे अब सर्व। हाँ फ्रेंड्स, अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया ना तो प्लीज़ मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए और बेल का बटन भी ज़रूर प्रेस कीजिए। फिर मिलती हूँ एक और नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।